हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है मेरे YouTube Channel Excel Wallah पर। दोस्तों देखिए, लास्ट क्लासेस में हमने काफ़ी कुछ सीखा है, अब थोड़ा सा एडवांस चलते हैं हम। देखिए आज बिल्कुल ये क्लास भी बिल्कुल बेसिक रहेगी, जो बहुत ही ज़्यादा यूज होती है डेटा में। आगे जाके आप यदि किसी के सामने यदि डेटा प्रेजेंट करेंगे तो उसमें बहुत ही ज़्यादा आपको उपयोग में आने वाली चीज़ है ये, क्योंकि आज हम सीखने वाले हैं कि Excel में border का यूज किस तरह से आप कर सकते हैं। border को यदि आपने यूज किया, border यदि डेटा में आपका लगा है तो कितना डायनामिक, कितना स्टैंडर्ड तरीके से वो शो होता है। आगे प्रेजेंट यदि आप करते हैं तो किस तरह से आप प्रेजेंट कर सकते हैं। मान लीजिए ये डेटा मैंने अभी तो यहाँ पे टाइप कर लिया, यदि हम टाइप करते तो टाइम हो जाता हमारा ज़्यादा, तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा डेटा बनाया हुआ है जिसमें नाम, डिपार्टमेंट, डेट और सेल्स नॉर्मल डेटा लिया हुआ है। अब देखिए ये पूरी तरीके से डेटा पूरा डायनामिक नहीं लग रहा है, यानी कि सही नहीं लग रहा है। आपने टाइप किया है, स्टॉक के टाइप है, बट इसमें यदि कुछ आप देखेंगे तो कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपने डेटा में कुछ एक्स्ट्रा कुछ वर्किंग की हो। तो देखिए मैं इसको अभी फिलहाल डेटा को करता हूँ सिलेक्ट पूरे को, ये डेटा को मैंने सिलेक्ट किया। अब देखिए आप जाइएगा यहाँ पे border पर, ठीक है। अब ये borders है, इसमें Excel में काफी सारी borders दे रखी है। जैसे देखिए बॉटम border है, Top border है, Left Right, नो borders और ऑल borders, आउटसाइड borders. देखिए इसका यूज हम सबसे पहले इसका देखते हैं। देखिए ये बॉटम border है, यदि मैंने देखिए डेटा को सिलेक्ट किया, अब मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो देखिए आपको डेटा में कुछ ना कुछ चेंजेस दिख रहा होगा। ये देखिए लास्ट में हमारा नीचे की साइड यहाँ पे डेटा में एक छोटी सी लाइन ग्रीन कलर की लाइन शो कर रही होगी आपको, ठीक है। अभी मैं वापस से कंट्रोल जेड कर देता हूँ इसको, डेटा को। फिर से मैं वापस से अगेन border पे क्लिक करता हूँ। सपोज आपको चाहिए कि सभी डेटा की border हो जाए, तो आपको क्या करना है, ऑल borders पे क्लिक करना है। अब जैसे देखिए मैंने ऑल borders पे क्लिक किया तो आप देखिए जो डेटा है मेरा यहाँ पर डेटा बहुत ही डायनामिक तरीके से लग रहा है, यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है मतलब देखने में। बट यहाँ पे आप देखिए पूरी जो कुछ लाइनिंग जो दे रखी है वो ग्रीन कलर की शो कर रही है, ठीक है। तो इसको ब्लैक करने के लिए हम, मैं थोड़ी देर के लिए इसको अगेन कंट्रोल जेड करता हूँ, या फिर कंट्रोल जेड हम नहीं करते, अगेन इस border को अप्लाई करते हैं। सपोज ये border आपके एक डेटा में लगी हुई है, अब आपको इसको बदलना है, तो बदलने के लिए आपको अगेन इसी ऑप्शन पे जाना पड़ेगा borders पर, और यहाँ पे जो लिखा है नो borders, आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपका डेटा बिल्कुल जो नॉर्मल जनरल फॉर्मेट है उसमें अपडेट हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है फ्रेंड्स। इस तरह से यदि आपका डेटा कोई टाइप आपने किया है Excel sheet में तो इस तरह से आप उसको मैनेज कर सकते हैं थ्रू border के, ठीक है। अब जैसे इसमें आप देखिए ये थिक आउटसाइड borders, इस पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए अंदर के डेटा में borders नहीं हुआ है, सिर्फ जो चारों मेर का जो एरिया है वो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ अलग टाइप से शो कर रहा है, ये चेंज हो चुका है क्योंकि हमने यहाँ पे ये अलग ऑप्शन अप्लाई किया है। अब अगेन मैं यदि करता हूँ नो borders इस डेटा को मैं सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करने के बाद वापस मैं नो borders करता हूँ तो ऑटोमेटिकली हमारी जो borders है वो रिमूव हो चुका है। ठीक है, तो ये इस तरह से आप इस borders को अप्लाई कर सकते हैं। वापस से मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ। ठीक है, पूरे डेटा को फिर से सिलेक्ट करता हूँ। अब मैं थोड़ा सा एडवांस चलते हैं हम। ये तो नॉर्मल तरीके से आप border लगा सकते हैं, Left Right अप डाउन इस तरह से। अब थोड़ा सा ड्राइंग रूप में चलते हैं हम। देखिए ये ड्रॉ border से दे रखा है, पहला दे रखा हमारा ड्रॉ border. अब यदि मैं इस पे क्लिक करता हूँ, अब देखिए मैंने इस पे क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद आप देखिए माउस का जो कर्सर है ये पेंसिल जैसा बना हुआ आ रहा है। अब यदि मुझे स्पेसिफिक डेटा में यदि border लगाना है, जैसे मुझे सभी डेटा में नहीं लगाना है, मुझे सिर्फ एक सिलेक्टेड डेटा में लगाना है, तो मैं माउस से यहाँ सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ जाके इस कर्सर को इतने को सिलेक्ट करके छोड़ देता हूँ। तो आप देखिए मेरा border जहाँ पे जिस एरिया को मैंने सिलेक्ट किया है सिर्फ उसी स्पेसिफिक एरिया में जाके border मेरी अप्लाई हुई है। ठीक है, तो ये था हमारा ऑप्शन जो है ये ड्रॉ borders का यूज। ठीक है, इसको मैं अगेन कंट्रोल जेड कर देता हूँ। ठीक है, अब वापस से मैं क्लिक करता हूँ अगेन borders वाले ऑप्शन पे। अब आता है हमारा ड्रॉ border ग्रेड, इस पे मैं क्लिक करता हूँ। इस पे क्लिक करने से क्या होगा, यूज वही होगा सेम, जितने एरिया को आप सिलेक्ट करेंगे उसी एरिया में यहाँ पे border अप्लाई होगा। सपोज मैं इस एरिया को सिलेक्ट कर लेता हूँ तो आप देखिए उसी एरिया को उसने कलर किया है जिस एरिया को आपने सिलेक्ट करके रखा है। और अभी जो हमने पिछला जो अभी यहाँ पे करके देखा था, कौन सा ऑप्शन, ये border, ड्रॉ border, इसमें सिर्फ चारों मेर के एरिया को उसने border किया था और यहाँ पे आपको चारों मेर नहीं करके उसने हर एक सेल को border में कन्वर्ट कर दिया। अब यदि आपको इसको हटाना है borders को, पहला तो ऑप्शन है कि नो borders पे आप क्लिक करें हट जाएगा। यदि आपको कुछ लग रहा है कि माउस से इसको हटाना है, इरेज करना है, तो बस ये आप ये लाइए अपना कर्सर, इस पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आप जाके क्लियर कर दीजिएगा डेटा का। ठीक है, तो यहाँ से भी आप इस border को हटा सकते हैं। ठीक है, अगला होता है हमारा आ, लाइन कलर। लाइन कलर पे जैसा आप क्लिक करेंगे आपको सपोज लग रहा है कि मुझे border जो मेरा चाहिए वो सपोज हम क्लिक कर लेते हैं ऑरेंज कलर पर कि मुझे border करनी है ऑरेंज, तो मैं क्या करूंगा इस डेटा को यहाँ से सिलेक्ट करूंगा, सिलेक्ट करके और यहाँ पे कर्सर को छोड़ दूंगा। तो आप देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे सिर्फ ऑरेंज कलर की border शो कर रही डेटा के हर एक मोड पर। ठीक है, ये मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ अगेन। ठीक है, ये था हमारा border का। ठीक है, अब इसके लास्ट में एक और ऑप्शन दे रखा हमारा लाइन स्टाइल, और इसमें इतने सारे कलर दे रखा, आप कोई सा भी कलर ले सकते हैं। सपोज मैं ब्लैक ले लेता हूँ तो ब्लैक से आप करेंगे तो ये इस तरह से दिखाई देगा ब्लैक कलर ये। ठीक है, अब वापस से मैं कंट्रोल इसको जेड कर देता हूँ फिर से।
और वापस से मैं इसी border वाले ऑप्शन को क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अब देखिए स्टाइल, स्टाइल में क्या रहेगा, ये तो थी हमारी सिंगल लाइन, ये थे कुछ अलग टाइप्स का, इस तरह से ये डबल लाइन है। यदि सपोज देखिए आप इस पे क्लिक करते हैं, लेट से मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ, फिलहाल इस पे मैंने क्लिक किया, फिर मैं border अप्लाई करता हूँ तो आप देखिए कुछ इस तरह से border शो करेगा। यानी कि आप border का यूज Excel में किसी भी तरह से कर सकते हैं, आपको जैसे आपकी कंपनी में जैसा रिक्वायर्ड हो या फिर अपने दोस्तों के साथ यदि आपको शेयर करना हो तो आप डायनेमिक border करके आप उनको शो कर सकते हैं। बहुत ही बहुत ही ज्यादा अच्छे से ऑप्शन यहाँ पे दे रखे, एक से बढ़ के एक। जैसे ये देखिए इतने टाइप्स ऑफ borders यहाँ पे लगा सकते हैं इस इस लाइनिंग के थ्रू, और जो कलर आप देंगे इतने सारे मल्टीपल कलर्स दे रखे हैं। यदि मोर कलर्स चाहिए तो और भी ज्यादा आप कलर्स यहाँ से चूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये border लगाने का बहुत ही सबसे बढ़िया तरीका है। और यदि आपको और भी ज्यादा कलर चाहिए तो आप मोर borders पे जाइएगा। जैसे सपोज अभी मैंने मोर borders पे क्लिक किया, मैं किसी भी एक ऑप्शन को आपको यूज करके यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे कर देता हूँ ये नन, और यहाँ पे करता हूँ इस पे क्लिक। ठीक है, ये Left साइड वाले लास्ट कोने पे क्लिक मैंने किया है। अब मैं करता हूँ ओके, तो आप देखेंगे मेरा डेटा यहाँ पर आपको कुछ अलग ही टाइप से यहाँ पे शो कर रहा है। देखिए एक लाइनिंग बनी आ रही है। तो ये भी बहुत बड़ा यूज है इसका। आप यानी कि डेटा को किस तरह से आपको border में दिखाना है उस तरह से आप दिखा सकते हैं। ठीक है, हमारे पास इतने सारे ऑप्शन यहाँ भी दे रखे हैं। और इसके अलावा border यदि आप नॉर्मल लगाएंगे तो यहाँ पे भी इतने सब टाइप्स की border दे रखी है, जैसे आपको रिक्वायर्ड रहे उस टाइप से आप border लगा सकते हैं अपने डेटा में। ठीक है फ्रेंड, अब एक और बहुत बढ़िया चीज, सपोज मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कुछ भी नाम लिख देता हूँ, जैसे लिख देता हूँ ये, ये लिख देता हूँ मैं राठौर लिख दिया मैंने सपोज। अब मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ इस कॉलम को। ठीक है, ये बड़ा कर दिया मैंने और इसकी रो की साइज भी बड़ी कर दी। अब देखिए जब भी आप border बनाएं या फिर डेटा को किसी पे को भी टाइप करें तो उसको Center align करना बहुत जरूरी है, क्योंकि तभी वो आपका डेटा प्रॉपर दिखता है। अब देखिए ये ऑप्शन है, तो आप Center, Middle और Right और Left किस तरह से आप मूवमेंट कर सकते हैं डेटा को, वो अभी मैं दिखा देता हूं आपको। ये हमारे पास तीन ऑप्शन यहाँ दे रखा, तीन ऑप्शन यहाँ दे रखे। तो पहला यूज है, यदि ये आप इस पे क्लिक करेंगे तो Left अलाइनमेंट है जो अभी हमारा डेटा है, और इसके साइड में क्लिक करेंगे जस्ट Center वाले में तो इस डेटा को ऑटोमेटिक वो Center कर देगा। और यदि यहाँ पे आप क्लिक करेंगे Right साइड तो ऑटोमेटिक Right साइड इसको मूवमेंट दे देगा डेटा को। ठीक है, और यदि आपको लगता है इसके जस्ट ऊपर आप मूवमेंट लेंगे तो Top अलाइनमेंट, तो आप इस पे करेंगे, देखिए ऑटोमेटिक डेटा आपका Top पे चला जाएगा। यदि इस पे आप क्लिक करेंगे तो Middle पे आ जाएगा, और इस पे यदि आप क्लिक करेंगे तो लास्ट जहां से हमने स्टार्ट किया था वहीं पे हमारा डेटा का जो Text है वहीं पे आपको शो करेगा। यदि आपको इसको Middle में लेना है तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और इसको Center में ले लीजिएगा। तो आप देखिए फुली डायनामिक यहाँ पे लग रहा है, प्योरली स्टैंडर्ड तरीके से। ठीक है फ्रेंड्स, ये था हमारा border से रिलेटेड आप किस तरह से Text को Left Right मूव कर सकते हैं, प्लस border किस किस टाइप से आप लगा सकते हैं, कितनी टाइप्स की borders होती है। यदि प्लीज ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने तमाम दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और यदि इस वीडियो में आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो और यदि आपको कुछ भी स्टैंडर्ड तरीके को और भी आगे से अपकमिंग क्लासेस चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। और यदि मैं आपको श्योरिटी देता हूं, यदि आप मेरे चैनल पे कंटिन्यू मेरे वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत कुछ नहीं, सब कुछ आप Computer के मास्टर बन जाएंगे। कहीं भी आपको जाने की जरूरत नहीं, इस चैनल पे आपको सब कुछ मिलेगा। ठीक है friends, thank you so much.